नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel Dhauladhar updates में। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल में देख ही चुके हैं कि आज 10 जून 2020 की ताज़ा खबरें जो हैं आपके लिए इस वीडियो में लेके आया हूं। तो हिमाचल प्रदेश आज की सभी बड़ी खबरें जो हैं आपको इस वीडियो में बताई जाएंगी, जो कि आपके लिए जानना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि इम्पोर्टेंट न्यूज़ है स्कूल और कॉलेज के रिलेटेड। तो बड़ी खबर है, तो मिस ना करें इस वीडियो को, जरूर एंड तक देखें। उससे पहले अगर आप हिमाचली हैं तो इस चैनल को SUBSCRIBE करना बिल्कुल ना भूलें और साथ में बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें ताकि आपको आगे आने वाली हर लेटेस्ट ब्रेकिंग न्यूज़ की अपडेट जो है हमारे चैनल द्वारा जो है मिलती रहे। और जिन्होंने अभी तक हमें Facebook में फॉलो नहीं किया है वो फॉलो जल्द से जल्द कर लें। बाई चांस कोई भी हम अपडेट आए तो वो वीडियो के माध्यम से जो है आप तक ना पहुंच पाए तो उसकी पोस्ट जो है हम Facebook पे जो है डाल दिया करेंगे, तो आप वहां से जो है उस पोस्ट को देख सकते हो। तो मैक्सिमम टाइम जो है मैं वीडियो बनाकर जो है अपलोड करता हूं। अगर फिर भी अगर कोई नोटिफिकेशन रह जाती है तो उस Facebook पेज में जो है आपको देखने को मिलेगी। तो जल्द से जल्द जो है उस Facebook पेज को जो है आप फॉलो कर लें अभी से ही और आज से, ताकि आपको कोई दिक्कत ना आए आगे भी। तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल नहीं भूलें और नीचे कमेंट सेक्शन में जय हिंद जरूर लिखें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आज की पहली और बड़ी खबर, हिमाचल प्रदेश के शैक्षणिक संस्थानों में फिर बढ़ाई छुट्टियां, सरकार ने जारी किए आदेश। तो पूरी जानकारी आपको डिटेल में बताई जाएगी। हिमाचल प्रदेश के सरकारी और निजी स्कूल कॉलेजों में पंद्रह दिन का और अवकाश घोषित कर दिया गया है। कोरोना वायरस से बचाव के लिए सरकार ने प्रदेश में स्कूलों और कॉलेजों को 30 जून 2020 तक बंद रखने के आदेश जारी किए हैं। तो सरकारी स्कूलों में छुट्टियों के दौरान विद्यार्थियों की ऑनलाइन पढ़ाई भी बंद रहेगी। शिक्षकों और गैर शिक्षकों को भी अवकाश ही रहेगा। हिमाचल के शैक्षणिक संस्थानों में प्रदेश सरकार ने कोरोना संकट के बीच तीसरी बार छुट्टियां घोषित कर दी हैं। 16 मई को लॉकडाउन चार से पहले ही उच्च शिक्षा निदेशालय ने शैक्षणिक संस्थानों को बंद रखने के निर्देश जारी करते हुए 31 मई तक छुट्टियां कर दी थी। 30 मई को दूसरी बार छुट्टियां 15 जून तक बढ़ाई गई। अब मंगलवार शाम को सरकार ने 30 जून तक शैक्षणिक संस्थानों को तीसरी बार छुट्टियां देते हुए बंद रखने का फैसला लिया है। बता दें कि कॉलेजों में दी गई छुट्टियां 10 जून 2020 को समाप्त होने जा रही थी।
ऐसे में सरकार ने मंगलवार को आदेश जारी कर स्कूल और कॉलेजों 30 जून 2020 तक बंद कर दिए हैं। शिक्षा मंत्री सुरेश भारद्वाज ने बताया कि वर्तमान के हालात को देखते हुए बच्चों को लेकर किसी भी तरह का जोखिम नहीं उठाने का फैसला लेते हुए 30 जून 2020 तक स्कूल कॉलेजों को बंद रखने का फैसला लिया है। उन्होंने बताया कि जुलाई के पहले समाप्त में स्कूल कॉलेजों को खोलने का फैसला लिया जाएगा। सरकारी स्कूलों में ऑनलाइन पढ़ाई भी रहेगी बंद। सरकारी स्कूलों में 30 जून 2020 तक छुट्टियां होने के साथ ही ऑनलाइन पढ़ाई से भी बच्चों को छुट्टियां रहेगी। व्हाट्सएप के अलावा दूरदर्शन के माध्यम से इस दौरान विद्यार्थियों की पढ़ाई नहीं होगी। नए स्तर में प्रवेश के लिए विश्वविद्यालय ने 25 तक बढ़ाई आवेदन की तिथि। हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय ने शैक्षणिक स्तर 2020-21 में प्रवेश लेने के लिए ऑनलाइन आवेदन की तिथि को 25 दो 2020 तक बढ़ा दिया है। इसकी सूचना विश्वविद्यालय की वेबसाइट पर जारी की गई है। पूर्व में आवेदन करने की 8 जून 2020 अंतिम तिथि थी, तो अब जो है ये 25 जून 2020 तक जो है आवेदन करने की तिथि को जो है बढ़ा दिया गया है। लॉकडाउन के चलते विद्यार्थियों को राहत देने के लिए आवेदन की तिथि को बढ़ाया गया है। अभी तक बीएड की प्रवेश परीक्षा की तिथि विश्वविद्यालय तय नहीं कर सकता है। तो बीएड की जो प्रवेश परीक्षा होती है तो उसके लिए विश्वविद्यालय अभी तक तय नहीं कर सकता है, तो ये भी इन्होंने बता दिया है। विश्वविद्यालय प्रवेश परीक्षा की तिथि तय करेगा, इसकी अधिसूचना अलग से जारी की जाएगी। तो अभी जो है इन्होंने बीएड की जो प्रवेश परीक्षा होती है इसकी अधिसूचना अभी ये अलग से जो है जारी करेंगे। आवेदनकर्ताओं को अपने मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी पर सूचित भी किया जाएगा। अगली बड़ी खबर, हिमाचल प्रदेश में दसवीं कक्षा का परीक्षा परिणाम घोषित, कांगड़ा की Tanu topper. HP board 10th result 2020, बेटियों ने फिर मारी बाजी। यहाँ देखें मेरिट लिस्ट, तो पूरी जानकारी जो है आपको बताई जाएगी मेरिट लिस्ट की भी, और आपका रिजल्ट कैसा रहा है। जो स्टूडेंट्स इस वीडियो को देख रहे हैं तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में बताएं कि आपका रिजल्ट कैसा रहा है। हिमाचल प्रदेश स्कूल शिक्षा बोर्ड की तरफ से जो है ये अपडेट है। हिमाचल प्रदेश स्कूल शिक्षा बोर्ड ने मंगलवार को मार्च में हुई दसवीं कक्षा की बोर्ड परीक्षाओं का परिणाम घोषित कर दिया है। हिमाचल प्रदेश स्कूल शिक्षा बोर्ड के अध्यक्ष डॉक्टर सुमेश कुमार सोनी ने पत्रकार वार्ता में इसकी घोषणा की। हिमाचल स्कूल शिक्षा बोर्ड की दसवीं कक्षा की वार्षिक परीक्षा में जिला कांगड़ा के Ishan public school senior secondary school Samloti की छात्रा तनु ने 98.71 जो है प्रतिशत अंक जो है प्राप्त किए हैं। तो 700 में से जो है 691 अंक जो है प्राप्त किए हैं इसमें से। तो ये जो है एचपी बोस की टॉपर हैं टेंथ क्लास की। तो ये आप जो है वीडियो को पॉज करके स्क्रीनशॉट जो है ले सकते हो और देख भी सकते हैं ये मेरिट लिस्ट।
प्रदेश का परीक्षा परिणाम 68.11 फीसदी रहा है, जो पिछले वर्ष के मुकाबले 8 प्रतिशत अधिक है। मेरिट लिस्ट में पहले तीन स्थानों पर पाँच विद्यार्थियों में तीन लड़कियाँ और दो लड़के हैं। लड़कियों ने इस बार फिर बाजी मारी। सैंतीस विद्यार्थियों ने टॉप टेन में जगह बनाई, जिनमें तेईस छात्राएँ, चौदह छात्र शामिल हैं। तो आप मेरिट लिस्ट जो है देख सकते हो। टॉप टेन स्कूलों में इस बार चार सरकारी स्कूल भी शामिल हैं। बोर्ड ने एक लाख चार हज़ार तीन सौ तेईस विद्यार्थियों को रोल नंबर जारी किए थे, जिनमें सात सौ तीन अनुपस्थित रहे, जो एबसेंट थे। परीक्षा में कुल सत्तर हज़ार पाँच सौ इकहत्तर विद्यार्थी पास हुए, जिनमें से चौंतीस हज़ार सात सौ साठ छात्र, जबकि पैंतीस हज़ार आठ सौ ग्यारह छात्राएँ शामिल हैं। सत्ताईस हज़ार एक सौ सत्तावन परीक्षार्थी फेल हुए हैं। पाँच हज़ार छः सौ सतारह की कंपार्टमेंट आई है, जो पिछले साल चार सालों में जो है सबसे कम कंपार्टमेंट जो है आई हैं। तो ये आप मेरिट लिस्ट जो है देख सकते हो वीडियो को पॉज करके। बारहवीं कक्षा के बारे में भी जो है हम इस वीडियो में बताएंगे आपको। तो वहीं आठ जून को बारहवीं कक्षा के भूगोल विषय का पेपर हो गया है। अब जून के अंतिम सप्ताह में बारहवीं कक्षा का भी परीक्षा परिणाम घोषित किया जा सकता है। उधर परीक्षा सॉरी शिक्षा मंत्री सुरेश भारद्वाज ने दसवीं कक्षा के परीक्षा परिणाम में उत्तीर्ण होने वाले सभी विद्यार्थियों को बधाई दी है। उन्होंने कहा कि जो विद्यार्थी उत्तीर्ण नहीं हो सके वे और अधिक मेहनत करें। मुख्यमंत्री ने उत्तीर्ण हुए विद्यार्थियों को बधाई दी। मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने हिमाचल प्रदेश स्कूल शिक्षा बोर्ड धर्मशाला की ओर से मार्च 2020 में आयोजित दसवीं कक्षा की परीक्षा में उत्तीर्ण हुए विद्यार्थियों को बधाई दी है। जयराम ठाकुर ने कहा कि जो विद्यार्थी पास नहीं हुए हैं उन्हें हतोत्साहित होने की आवश्यकता नहीं है और वे भविष्य में और कड़ी मेहनत और समर्पण के साथ मेहनत करें। तो ये थी आज की बड़ी खबरें जो कि मैंने आपको बताई। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को आप लाइक करना बिल्कुल ना भूलें और चैनल को जरूर SUBSCRIBE करें और साथ में आप Facebook में भी हमें जो है फॉलो कर सकते हैं। लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वहाँ से जो है आप हमारे Facebook पेज को भी लाइक कर सकते हैं ताकि कोई भी अपडेट जो है आपसे जो है छूट ना पाए। तो इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि उनको भी जो है अपडेट के बारे में पता लग सके। स्कूल और कॉलेजों की छुट्टियां जो है बढ़ा दी गई हैं और जो प्रवेश परीक्षा है उनकी तिथि बढ़ा दी गई है और क्या जो है HP board धर्मशाला दसवीं का क्या रिजल्ट रहा है इसके बारे में पता लग सके उनको। अपना कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय हिमाचल।